Upsc toppers हमेशा एक बात बोलते हैं कि आंसर्स में कीवर्ड्स इजी यूज करो, वोकेबुलरी इजी यूज करो। वो बोलते हैं बहुत इजी भाषा में आंसर लिखना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। देखो एक एग्जांपल से मैं तुम्हें भी समझाता हूँ। मान लो कोई एक बंदा है जो गली में क्रिकेट खेलता है, उसको अगर तुम वर्ल्ड कप के मैच में खड़ा कर दोगे उस ग्राउंड में, तो भाई उसके लिए दस रन बनाने में भी मुश्किल हो जाएंगे। और उसी वर्ल्ड कप के मैच में तुम हमारे किंग विराट कोहली को खड़ा कर दो और वो पचास रन भी मार दे तो कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ पे बात आती है एक्सपीरियंस की। सेम टॉपर्स के साथ भी होता है। देखो ज्यादातर टॉपर्स दूसरे तीसरे चौथे अटेम्प्ट में निकालते हैं, तो जाहिर सी बात है उनकी चार पांच साल की तैयारी है आराम से। तो जो हैवी कीवर्ड्स है ना वो उनके लिए आसान हो चुके हैं, इतने बार उन्होंने रिवीजन किया, आंसर राइटिंग किया, बहुत ईजी हो चुका है। मैं तुम्हें चार पांच कीवर्ड्स बताता हूँ जो मेरे को खुद यूपीएससी के टॉपर्स के आंसर शीट्स में देखने को मिली क्लाइमेट चेंज के आंसर में। Deep ecology, eco feminism, ecocide, zero emission diplomacy. अब चांसेस आर रियली हाई कि तुम मेरे से ज्यादातर ने नहीं सुने होंगे, और ये कीवर्ड्स खुद उनकी आंसर शीट में होते हैं, मतलब उनके लिए नॉर्मल हो चुके हैं भाई, क्योंकि वो बहुत बार इन कीवर्ड्स को रिवाइज कर चुके हैं, पढ़ चुके हैं। सो बात यहाँ पे आती है एक्सपीरियंस की। और इस चीज का एक बढ़िया सोल्यूशन बताऊं, तुम एक अलग से रजिस्टर बनाओ कीवर्ड्स का, जिसमें सारे सब्जेक्ट्स हों, history, geography, polity, environment and ecology, economics, सब कुछ। और अब से तुम्हें कोई भी अच्छी टर्म मिले, कोई भी अच्छे कीवर्ड्स मिले द हिंदू में, कोई मंथली मैगजीन में, कोई योजना मैगजीन में, कोई आर्टिकल में कहीं पे, ठीक है, कोई टॉपर्स की आंसर शीट में, तो उन कीवर्ड्स को तुम अपनी उस नोटबुक में डालो और उसे रिवाइज करो और उन कीवर्ड्स को अपने आंसर में यूज करना स्टार्ट करो। और अगर तुम्हें मेरी बात गलत लग रही है तो टॉपर्स की आंसर शीट देख लेना, सौ डेढ़ सौ जाके अच्छे से पढ़ना, डेढ़ दो महीना, फिर तुम खुद समझ जाओगे मैं क्या बोल रहा था तुम्हें।